जय हिंद साथियों। तो SSC GD CONSTABLE का मेडिकल 25 को हमारा था, हमने आपको पहले भी बताया था, इसलिए आप लोगों ने देखा होगा कि बीच में वीडियो भी नहीं आ रहा था। एक्चुअली हुआ क्या, मुझे रीमेडिकल लग गया है, तो इसलिए अभी जो है बीच में जो है टाइम मिला है, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आज की इस वीडियो में फुल ग्राउंड रिव्यू के बारे में बात करेंगे कि आपको कैसे ग्राउंड फिट होना है, मुझे रीमेडिकल कैसे मिल गया। और यहाँ पर देखिए रीमेडिकल में बहुत ज़्यादा लोगों को परेशान किया जा रहा है। अभी देखिए 25 को मेडिकल था, रीमेडिकल अभी तक क्लियर नहीं हुआ, जबकि उसके नेक्स्ट डे जो है रीमेडिकल का टाइम दिया जाता है, किंतु 6 से 7 दिन हो गए अभी तक रीमेडिकल कोई भी क्लियर नहीं हुआ, क्योंकि वहाँ पर सब कुछ मनमानी हो रहा है। वो वैसे बुलाएंगे, बैठा रहेंगे, उसके बाद घर भेज देंगे। आप लोगों को रियलिटी बताएं, सबसे पहले यहाँ पर मैं रिव्यू बता देता हूँ, उसके बाद रीमेडिकल का रियलिटी बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए भगवान करे किसी को रीमेडिकल ना मिले, नहीं तो वो छोड़ देगा। यहाँ पर देखिए जो रीमेडिकल दे रहे हैं वो सच में बहुत बहादुर है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम इसके रिव्यू के बारे में बात कर लेते हैं, मेडिकल कैसा हो रहा है। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सभी से एक बात और कहना चाहूँगा सबसे पहले कि आप लोग अपनी स्टडी ना छोड़िए, क्योंकि इस बार पासिंग परसेंटेज ज़्यादा है और कट ऑफ का कुछ भी भरोसा नहीं है कि कितना बढ़ सकता है। वैसे मैं कट ऑफ का वीडियो बना दूंगा, हमारा रीमेडिकल हो जाएगा, उसके बाद अगर मैं फिट हूँ या फिर ना हूँ तो उसके बाद मैं फ्री हो जाऊँगा, तो आपको वीडियो बना दूंगा कि कट ऑफ कितना बढ़ सकता है, कितने पास हो रहे हैं, हर एक सेंटर का लगभग क्या औसतन पासिंग परसेंटेज है, कितना कट ऑफ बढ़ सकता है, वो डिटेल्स वीडियो में बना दूंगा। अभी आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि मैं परेशान हो गया हूँ, रे मेडिकल मिल गया है तो इसलिए परेशान हो गया हूँ। देखते हैं आगे क्या होता है। तो आप लोग अपनी स्टडी ना छोड़िए, क्योंकि नई भर्ती भी आने वाली है। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो आप कोई भी भर्ती हो उसे आसानी से क्लियर कर सकते हैं। तो न्यू भर्ती भी बहुत ही जल्द आ जाएगी, आप लोग तैयारी करते रहिए। और इसके नई भर्ती की तैयारी के लिए बेस्ट बुक के बारे में बात करें तो आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाती है, क्योंकि ये बुक स्पेशल SSC GD के लिए फुल डेडिकेटेड बुक है। जिन्होंने भी पिछली भर्ती में इस बुक के जरिए तैयारी किया उन्होंने निश्चित ही अपने सफलता को श्योर किया। तो इस बुक के जरिए आप इस भर्ती में सिलेक्शन ले पाएंगे, क्योंकि इसमें जो भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो भी आपके एग्जाम का पैटर्न है, तो संपूर्ण सिलेबस के बेस पर इसे कवर किया गया है। एक ही बुक में संपूर्ण सिलेबस आपको कवर किया हुआ मिल जाएगा, फुल कंसेप्ट के साथ आपको इसका स्टडी गाइड मिल जाएगा। तो इसे आप बाई कर लीजिएगा। और प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन आए हैं तो इस बुक में उन सभी क्वेश्चन को भी कवर किया गया है हर एक शिफ्ट का, तो इसे आप बाई कर लीजिएगा। और इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसके जरिए आप प्रैक्टिस करके अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट कर सकते हैं और अपने एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो बुक एंड प्रैक्टिस को बाई कर लीजिएगा, दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत ही मिनिमम प्राइस में ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। देखिए रिव्यू के बारे में बात करें तो प्रतिदिन सेंटर पर लगभग 100 कैंडिडेट को बुला रहे हैं। जब आप जाएंगे गेट पर सबसे पहले आपका एडमिट कार्ड चेक किया जाएगा और रोल नंबर वाइज बुला रहे हैं। ऐसा नहीं है कि जो पहले पहुंच गया उसे पहले ले लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। उनके पास लिस्ट है, वो रोल नंबर वाइज बुलाएंगे, आपको नाम करके बुलाएंगे, वैसे आपका ग्रुप बना दिया जाएगा, वो खुद बना देंगे, आपको वहाँ पर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर रोल नंबर वाइज वो एंट्री करेंगे और जब आपकी एंट्री हो जाएगी तो सबसे पहले 25-25 का ग्रुप बनेगा। सबसे पहले देखिए वो ऐसे सीक्वेंस बैठा देंगे कि किसका जो है किस में रोल नंबर है, आपका सीक्वेंस क्या है। उसके बाद 25 25 का ग्रुप बनेगा। अगर आप 25 तक आ जाते हैं तो आप फर्स्ट ग्रुप में है, अगर आप 25 के बाद आते हैं उसके बाद आपका रोल नंबर है, आपका नाम आया है तो आप सेकेंड ग्रुप में जाएंगे। तो 25 25 का ग्रुप बन जाएगा। इसी वाइज आपका डीवी होगा। सबसे पहले जाएंगे, पहले दिन आपका डीवी होगा। देखिए एक ग्रुप जब जाता है डीवी कराने के लिए बाकी सब बैठे रहते हैं, तो ये ग्रुप जब डीवी करा के आ जाता है तो दूसरे ग्रुप को बुलाया जाता है, तो टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा है। पहले दिन जो है वो आपका डीवी हो जाएगा, उसके बाद ब्लड यूरिन हो जाएगा। डॉक्यूमेंट के बारे में बात करें तो डॉक्यूमेंट में जो है वही आपका टेंथ का सर्टिफिकेट लग रहा है, आपका डोमिसाइल लग रहा है, कोई भी आप डोमिसाइल ले जाए कुछ भी ले जाए वो चल जाएगा। बाकी ओबीसी लग रहा है, एनसीएल का, एनसीएल का मांग रहे हैं, एनसीएल का लगेगा, नॉन क्रिमिनल का, सेंट्रल का। बाकी डेट कोई माने नहीं है, कभी भी आप ले जाइए, चाहे आपका पहले बना हो या फिर बाद का बना हो, वो चल जाएगा। तो यहाँ पर आपका डोमिसाइल हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट, टेंथ की मार्कशीट, बस यही आपका डॉक्यूमेंट में लग रहा है, कुछ खास नहीं लग रहा है। उसके बाद आपका जब डीवी हो जाएगा तो एक एक ग्रुप वाइज ले जाएंगे, उसी दिन आपका जब डीवी हो जाएगा तो आपको ये डीएमई के लिए भेज देंगे। उसी दिन से आपका डीएमई का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। पहले दिन जो है वो आपका ब्लड यूरिन हो जाएगा, लगभग सभी ग्रुप का हो जाएगा। और अगर शाम हो जाती है तो हो सकता है कि लास्ट ग्रुप का बच जाए, तो कहीं कहीं पर लास्ट ग्रुप का बच जा रहा है अगर ज़्यादा टाइम लग रहा है, नहीं तो पहले दिन जो है ब्लड यूरिन वो सब कुछ हो जाता है। फिर जब आप सेकेंड डे जाएंगे तो सेकेंड डे वहाँ पर जाने के बाद लगभग 9 से 10 बजे तक आपका डीएमई स्टार्ट हो जाएगा। डीएमई में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि वो जो है हर एक डॉक्टर का जो है वो बट जाता है। जैसे यहाँ पर चार डॉक्टर होते हैं तो 25-25 जो है वो सभी का बट जाएगा। तो एक डॉक्टर 25 लोगों का करेगा, किंतु हाँ टाइम लगेगा। जैसे 25 लोग हैं तो डॉक्टर पहले जो करेगा वो 10 लोगों का बुला लेगा कि 10 लोग आ जाइए। 10 लोग का बुलाकर वो एक साथ में सबका खड़ा करा के वो ऊपर का जो चीज़ें होती हैं जैसे फ्लैट फुट हो गया, नोकनी हो गया, तो ऊपर का बॉडी वो चेक कर लेता है दस दस बुला के। उसके बाद बाद में जो है वो आपका प्राइवेट पार्ट चेक करता है। उसके बाद आई चार्ट चेक करता है। देखिए यहाँ पर बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आई चार्ट में क्या प्रॉब्लम आ रहा है। देखिए आप अगर दो चार गलत भी पढ़ देते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वो टाइम दे रहे हैं। जैसे एक बार अगर लास्ट का लाइन है इसमें आपने कुछ मिस्टेक कर दिया तो ये ऊपर का एक बार पूछ लेंगे, उसके बाद फिर से नीचे का पूछ लेंगे, किंतु वो पढ़वाएंगे सभी, आपको टाइम देंगे। किंतु अगर आप सभी पढ़ लेते हैं, भले ही आप एक बार में गलत पढ़ते हैं दूसरी बार में सही पढ़ते हैं, तो वो आपका जो है वहाँ पर ले लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आई में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। बाकी ऊपर का पार्ट चेक कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर मेन बात यह है कि अगर आपका कोई पॉइंट है तो उससे आप नहीं बच सकते। यहाँ पर मेजर पॉइंट के बारे में बात कर रहे हैं, बाकी नॉर्मल पॉइंट है तो वो अगर डॉक्टर खुद देख रहा है तो उसमें वो कुछ नहीं करेगा, आपको पास कर देगा। मेजर पॉइंट है तो ही वो आपको पॉइंट देगा। बाकी यहाँ पर देखिए आपको सावधानी क्या बरतनी है। जैसे बहुत सारे लोग क्या होते हैं कि वो छुपाने की कोशिश करते हैं, अगर उनका नॉर्मल है तो वो सोचेंगे कि हमारा नॉर्मल है हम छुपा लेंगे चल जाएगा। भाई अगर आपका नॉर्मल है तो आपको छुपाने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद आपको पॉइंट नहीं देंगे। अगर आप छुपाने की कोशिश करेंगे और उनका नज़र आपके ऊपर पड़ गया तो अगर वो दूसरा चीज़ चेक करेंगे ना तो उनका ध्यान उसी पॉइंट पर रहेगा जो आपने छिपाया है। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। अगर आपका नॉर्मल है तो वैसे भी वो पॉइंट नहीं देंगे। हाँ अगर आपने छुपा लिया तो बार बार वो उसी को चेक करेंगे, वो ज़रूर उसमें पॉइंट लिख देंगे, क्योंकि उन्हें लगेगा कि इनको ये प्रॉब्लम है इसलिए ये छुपा रहे हैं। तो आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना है, नॉर्मल मेडिकल हो रहा है, बिल्कुल हार्ड नहीं हो रहा है, लगभग बहुत सारे लोग पास हो रहे हैं। यहाँ पर हमारे ग्रुप के बारे में बात करें तो हंड्रेड लोगों में से लगभग सत्तर लोग जो है वो ग्राउंड फिट हुए थे। बाकी आर्मी का तो अभी तक झलाए पड़े हैं, उनका तो पता नहीं कब तक रिजल्ट देंगे। तो यहाँ पर यही बात है कि किसी को आर्मी ना लगे, मेडिकल सब कुछ नॉर्मल हो रहा है। बाकी अगर आपका कोई डाउट आएगा तो कमेंट सेक्शन बता दीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा कि वो पॉइंट कैसे चेक हो रहा है। और यहाँ पर लोग पूछ रहे हैं कि सबसे ज़्यादा पॉइंट किस में लगता है, तो ज़रूरी नहीं है कि किसी एक चीज़ में सबसे ज़्यादा पॉइंट लगे, जो कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा उसी में पॉइंट लगेगा, वो ज़बरदस्ती पॉइंट नहीं देंगे। और सब कुछ वो नॉर्मल चेक कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि कोई कोई पॉइंट हार्ड कर रहे हैं, कोई कोई पॉइंट नॉर्मल कर रहे हैं, सब कुछ नॉर्मल कर रहे हैं। अगर आपका कोई पॉइंट बन रहा है तो वो रीमेडिकल उसमें दे देंगे। और यहाँ पर बात करते हैं अब रीमेडिकल के बारे में। देखिए रीमेडिकल जिनको मिलता है उनको भाई बहुत टाइम लगता है। यहाँ पर तीस लोगों का रीमेडिकल मिला था, अभी के बारे में बात करें तो लगभग पंद्रह ही बचे हैं, पंद्रह ने रीमेडिकल ही छोड़ दिया, क्योंकि भाई इतना ज़्यादा टाइम लग रहा है, पाँच से छः दिन। आप लोगों को पता होगा बाहर से लोग जाते हैं, स्टेशन पर कितने दिन सोएंगे, अंदर कुछ खाने का भी नहीं मिला, बिना नहाए खाए वैसे डेली जाते हैं, सुबह आठ बजे बुला लेंगे, शाम को नौ बजे तक छोड़ेंगे। तो ऐसा मतलब बहुत ज़्यादा बेकार सिस्टम हो रखा है, कोई डेट नहीं है, कोई फिक्स नहीं कब तक होगा कब तक नहीं होगा। तो इसलिए बहुत सारे लोग रीमेडिकल छोड़ दे रहे हैं परेशान होकर। बाकी भगवान किसी को रीमेडिकल ना दे। आप लोगों का मेडिकल कब है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए बाकी कट ऑफ के ऊपर वीडियो मैं बना दूंगा, कितना कट ऑफ जाएगा, अभी हमारा रीमेडिकल हो जाए, देखते हैं फिट होते हैं अनफिट होते हैं। बाकी हमें कोई दुख भी नहीं है, अनफिट हो जाएंगे फिर से तैयारी करेंगे, क्योंकि ये पहली बार था, पहली बार निकला था। बाकी दुख तो होता है कि इतना मेहनत कीजिए, फिजिकल निकालिए, देखते हैं क्या होता है आगे। बाकी कमेंट कर दीजिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, तब तक लिए जय।